नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव, ममता बनर्जी के चुनाव प्रचार पर इलेक्शन कमीशन ने चौबीस घंटे के लिए लगा दी रोक। जी हाँ दोस्तों, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और टीएमसी अध्यक्ष ममता बनर्जी के चुनाव प्रचार पर चुनाव आयोग ने 24 घंटे के लिए रोक लगा दी है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 7 अप्रैल को चुनाव आयोग ने अल्पसंख्यक वोटों के बंटवारा न होने वाले बयान को लेकर मुख्यमंत्री को नोटिस भेजा था। नोटिस में कहा था कि चुनाव आयोग को bjp के प्रतिनिधिमंडल से शिकायत मिली है, जिसमें आरोप लगाया गया है कि 3 अप्रैल को बनर्जी ने हुगली में तारकेश्वर की चुनावी रैली के दौरान मुस्लिम मतदाताओं से कहा कि उनका वोट विभिन्न दलों में न बंटने दें। नोटिस में बनर्जी के हवाले से कहा गया कि विश्वविद्यालयों तक के लिए कन्या श्री छात्रवृत्ति है, अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए शिक्षा श्री है, सामान्य वर्ग के लिए स्वामी विवेकानंद छात्रवृत्ति है, अल्पसंख्यक समुदाय के मेरे भाइयों और बहनों के लिए एक श्री है और मैंने इसे दो करोड़ पैंतीस लाख लाभार्थियों को दिया है। मैं हाथ जोड़कर अपने अल्पसंख्यक भाई बहनों से अपने मत शैतान को नहीं देने और अपने मत को बंटने नहीं देने की अपील करती हूं, जिसने bjp से पैसे लिए हैं। चुनाव आयोग ने कहा कि उसने पाया है कि उनका भाषण जनप्रतिनिधि कानून और आचार संहिता के प्रावधानों का उल्लंघन है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, गुजरात हाईकोर्ट की सख्त टिप्पणी, जज बोले कोरोना मरीजों को बेड नहीं मिल रहे, दवा नहीं है, उन्हें लग रहा है कि सब कुछ भगवान भरोसे है। जी हां दोस्तों, गुजरात हाईकोर्ट ने राज्य में कोरोना से बिगड़ रहे हालात पर प्रदेश सरकार को कड़ी फटकार लगाई। एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने सोमवार को कहा कि प्रदेश और लोग जिस तरह की दिक्कतें झेल रहे हैं वह सरकार के दावे से बहुत अलग है। चीफ जस्टिस विक्रम नाथ और जस्टिस भार्गव करिया की बेंच ने कहा कि लोगों को लगने लगा है कि वे अब भगवान भरोसे है। एडवोकेट जनरल कमल त्रिवेदी ने कोर्ट को सरकार की ओर से उठाए गए कदमों के बारे में बताया। उन्होंने हॉस्पिटल में बेड्स की संख्या और एंटी वायरल ड्रग रेमडेसिविर की उपलब्धता बढ़ाने की जानकारी दी। हालाँकि बेंच ने ज्यादातर दलीलों को मानने से इनकार कर दिया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पश्चिम बंगाल चुनाव 2021 में ममता बनर्जी ने कहा मैं दुखी और शर्मिंदा हूं, आज तक ऐसा प्रधानमंत्री नहीं देखा। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में चार चरणों का मतदान अभी बाकी है। इसी बीच राज्य में राजनीतिक बयानबाजी का दौर जारी है। bjp 200 से अधिक सीट के साथ जीत का दावा कर रही है तो तृणमूल कांग्रेस एक बार फिर सत्ता में वापसी का दम भर रही है। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने दमदम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। दमदम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधते हुए ममता बनर्जी ने कहा कि मैं वास्तव में दुखी और शर्मिंदा हूं, मैंने ऐसा प्रधानमंत्री नहीं देखा।
जो बोलते समय सभी सीमाओं को लांघ जाता है। मैंने सभी धर्मों के लोगों के लिए काम किया है, मैंने क्या नहीं किया है, अब एक ही चीज रह गई है, भाजपा हटाओ देश बचाओ। उन्होंने कहा कि मैं वास्तव में दुखी और शर्मिंदा हूं। मैंने ऐसा प्रधानमंत्री नहीं देखा जो बोलते समय सभी सीमाओं का उल्लंघन कर जाता है। मैंने सभी धर्मों के लोगों के लिए काम किया है, मैंने क्या नहीं किया है, अब एक ही चीज रह गई है कि भाजपा हटाओ देश बचाओ। लेफ्ट और कांग्रेस भाजपा के एजेंट हैं, ऐसा उन्होंने ट्वीट करके भी कहा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिल्ली में बढ़ेंगे कोरोना बेड, कोविड हॉस्पिटल में तब्दील होंगे कई सरकारी अस्पताल और साथ में प्राइवेट भी, सीएम केजरीवाल ने कहा। जी हां दोस्तों, दिल्ली में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने सोमवार सुबह दिल्ली सचिवालय में अफसरों के साथ आपात बैठक की। इस बैठक में उन्होंने दिल्ली के सभी सरकारी और निजी अस्पतालों में कोविड बेड की संख्या बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। इस बैठक में दिल्ली के कई सरकारी निजी अस्पतालों को फिर से पूरी तरह से कोविड अस्पताल बनाने का फैसला लिया गया है। इसके साथ ही केंद्र सरकार के अस्पतालों में भी कोविड बेड बढ़ाने के लिए दिल्ली सरकार संपर्क करेगी। दोस्तों, सीएम ने दिल्ली के लोगों से अपील की है कि वो कोविड प्रोटोकॉल का पालन करें, बहुत जरूरी होने पर ही अस्पताल जाएं और पात्र लोग वैक्सीन जरूर लगवाएं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, फिर सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा राफेल मामला। फाइटर जेट की खरीद में भ्रष्टाचार के आरोप की सुप्रीम कोर्ट दो हफ्ते बाद करेगा सुनवाई। दो साल पहले दी थी क्लीन चिट। जी हां दोस्तों, फ्रांस से हुई राफेल फाइटर जेट की डील एक बार फिर विवादों में है। सौदे में भ्रष्टाचार को लेकर फ्रांस की वेबसाइट मीडिया पार्ट के खुलासे के बाद सुप्रीम कोर्ट में नई पीआईएल दायर की गई है। वकील एमएल शर्मा ने नई याचिका दाखिल करते हुए सुप्रीम कोर्ट से स्वतंत्र जांच की मांग की है। Chief justice S S Bobde ने सोमवार को कहा कि अदालत इस मामले की दो हफ्ते बाद सुनवाई करेगी। हालांकि उन्होंने इसके लिए किसी तारीख का जिक्र नहीं किया। याचिकाकर्ता शर्मा ने सीजेआई बोबडे के समक्ष मामले का उल्लेख किया। शर्मा ने कहा कि वह तेईस अप्रैल को सीजेआई बोबडे के रिटायरमेंट से पहले एक नई याचिका पर सुनवाई की अपील कर रहे हैं। इस पर सीजेआई ने दो हफ्ते बाद मामले को सूचीबद्ध करने पर सहमति व्यक्त की है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, रूसी वैक्सीन स्पुतनिक वी के आपातकालीन इस्तेमाल को मिल गई मंजूरी। भारत को कोविड 19 के खिलाफ मिलेगी तीसरी वैक्सीन। जी हां दोस्तों, रूसी वैक्सीन स्पुतनिक वी के भारत में आपातकालीन इस्तेमाल को मंजूरी मिल गई है। हैदराबाद की डॉक्टर रेड्डीज लैब द्वारा भारत में निर्मित इस वैक्सीन की प्रभावशीलता इक्यानवे पॉइंट छह प्रतिशत है, जो कि मॉडर्ना और फाइजर शॉट्स के बाद सबसे अधिक है। दोस्तों कोविड 19 के खिलाफ लड़ाई में भारत ने तीसरी वैक्सीन के रूप में इसे उपयोग की मंजूरी दे दी है।
भारतीय दवा नियामक की सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी ने स्पुतनिक वी को आपातकालीन उपयोग की मंजूरी देने के लिए आज बैठक की और उसमें उसके क्लिनिकल ट्रायल के नतीजों पर विचार किया। एक अप्रैल को हुई आखिरी बैठक में सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी ने डॉक्टर रेड्डीज लैब से वैक्सीन के सभी इम्यूनोजेनिसिटी पैरामीटर्स का डेटा जमा करने के लिए कहा था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, प्रधानमंत्री मोदी को सोनिया गांधी की चिट्ठी, कहा वैक्सीन के लिए उम्र नहीं जरूरत बने आधार। जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से आग्रह किया कि उम्र की बजाय जरूरत के हिसाब से टीकाकरण का विस्तार किया जाए, राज्यों में संक्रमण की स्थिति के मुताबिक टीके उपलब्ध कराए जाएं तथा दूसरी कंपनियों के टीके को आपात स्थिति में उपयोग की अनुमति प्रदान की जाए। उन्होंने प्रधानमंत्री को लिखे पत्र में यह भी कहा कि कोरोना वायरस के संक्रमण के प्रसार को रोकने के लिए उठाए जा रहे सख्त कदमों के मद्देनजर गरीबों को छह हजार रुपए की मासिक मदद मुहैया करवाई जाए। दोस्तों, सोनिया गांधी ने शनिवार को हुई कांग्रेस शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ डिजिटल बैठक का हवाला देते हुए पत्र में कहा कि टीका एक बड़ी उम्मीद है। दुख की बात है कि ज्यादातर राज्यों में तीन से पांच दिन का ही टीका बचा हुआ है। ऐसे में हमें टीके को यहां बनाने की गति तेज करने के साथ ही अन्य कंपनियों के टीके को आपात स्थिति में उपयोग की अविलंब मंजूरी देने की जरूरत है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आम आदमी को लगा झटका। मार्च 2021 में खुदरा महंगाई दर बढ़कर पांच पॉइंट बावन फीसदी हुई, फरवरी में थी पांच पॉइंट जीरो तीन फीसदी। जी हां दोस्तों, कोरोना वायरस के पॉजिटिव मामलों की बढ़ती ताबड़तोड़ संख्या के बीच आम आदमी के सिर पर एक और मुसीबत खड़ी हो गई है। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक मार्च 2021 के दौरान खुदरा महंगाई दर में बढ़ोतरी दर्ज की गई है और यह अब पांच पॉइंट बावन फीसदी पर पहुंच गई है। इससे पिछले महीने यानी कि फरवरी 2021 में खुदरा महंगाई दर पांच पॉइंट जीरो तीन फीसदी थी। आसान शब्दों में समझे तो पहले से ही महंगे रसोई गैस सिलेंडर, पेट्रोल, डीजल समेत रोजमर्रा की चीजों में महंगाई की मार झेल रहे आम आदमी की मुश्किलें अब और बढ़ गई हैं। वहीं दोस्तों फरवरी 2021 में औद्योगिक उत्पादन घटकर तीन पॉइंट छह फीसदी रह गया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, सीबीआई ने महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को पूछताछ के लिए बुलाया। जी हां दोस्तों, सीबीआई ने महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री और एनसीपी नेता अनिल देशमुख को उनके खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों के मामले में बुधवार को पूछताछ के लिए बुलाया है। एक अधिकारी ने इसकी जानकारी दी है। दोस्तों रविवार को केंद्रीय जांच एजेंसी ने अनिल देशमुख के निजी सहायकों से पूछताछ की थी। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, बॉम्बे हाई कोर्ट के आदेश पर देशमुख के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की प्रारंभिक जांच मंगलवार को शुरू की गई थी। इसके लिए अधिकारियों का एक दल दिल्ली से मुंबई पहुंचा गया है। वहीं सीबीआई सचिन वाजे, परमबीर सिंह और मुंबई पुलिस के अन्य अधिकारियों से पहले ही पूछताछ कर चुकी है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, एसबीआई ने खाताधारकों को किया अलर्ट, साइबर चोरों का नया फ्रॉड, एक गलती और एफडी अकाउंट हो जाएगा खाली।
जी हाँ दोस्तों, जैसे जैसे दुनिया डिजिटल हो रही है, कई काम बेहद आसान हो गए हैं। आप घर बैठे बैंक का ज़्यादा से ज़्यादा काम निपटा सकते हैं, लेकिन ऐसे में एक कड़वी सच्चाई भी आप लोगों के सामने है, वह है ऑनलाइन बैंकिंग फ्रॉड की, जो कि इन दिनों बेहद तेजी से बढ़ रही है। जी हाँ दोस्तों, इसी संदर्भ में देश के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एसबीआई ने अपने लाखों ग्राहकों को और आम लोगों को अलर्ट जारी किया है। एसबीआई ने बताया कि साइबर क्रिमिनल्स ने ग्राहकों के अकाउंट में ऑनलाइन फिक्स्ड डिपॉजिट खोल लिया है। एसबीआई ने कहा है कि हम अपने ग्राहकों से अपील करते हैं कि वो अपनी बैंकिंग डिटेल्स किसी के साथ भी शेयर न करें। एसबीआई ने कहा कि ऐसी किसी कॉल पर सतर्क रहें जिसमें वो खुद को एसबीआई का बताकर आपसे पर्सनल डिटेल्स जैसे कि पासवर्ड, ओटीपी, कार्ड नंबर वगैरह मांगते हैं, क्योंकि एसबीआई कभी भी अपने ग्राहकों से ये जानकारियां नहीं मांगता है। एसबीआई ने इस नए तरह के फ्रॉड की जानकारी अपने ग्राहकों को ट्विटर के जरिए दी है, जिसमें साइबर चोर लोगों के ऑनलाइन एफडी अकाउंट से पैसे गायब कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बांग्लादेश में लगेगा पूर्ण लॉकडाउन, सरकारी ऑफिस भी रहेंगे बंद। जी हां दोस्तों, तेजी से बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के बीच दुनिया के कई देश एक बार फिर लॉकडाउन की तरफ बढ़ रहे हैं। नए कोविड 19 मामलों में तेजी के चलते बांग्लादेश सरकार ने पूरे देश में कंप्लीट लॉकडाउन के लिए नए सिरे से निर्देश जारी कर दिए हैं। समाचार एजेंसी सिन्हुआ की रिपोर्ट के अनुसार कैबिनेट डिवीजन ने सोमवार को निर्देश जारी किए कि लॉकडाउन बुधवार शाम छह बजे से 21 अप्रैल तक लागू रहेगा। इस दौरान सभी सरकारी और प्राइवेट ऑफिस बंद रहेंगे, लेकिन एयरपोर्ट, बंदरगाहों और उनके ऑफिस पर प्रतिबंध लागू नहीं होगा। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं क्या है पूरी दुनिया और भारत में इस महामारी की ताजा स्थिति। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं पूरी दुनिया की। तो दोस्तों पूरी दुनिया में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा तेरह करोड़ इकसठ लाख को पार कर गया है, जबकि दोस्तों इस महामारी से मरने वालों की संख्या उनतीस लाख सैंतीस हजार के पार है। दोस्तों इस महामारी से सर्वाधिक प्रभावित देशों की बात की जाए तो उनमें अमेरिका अव्वल है। अमेरिका में इस वक्त तक तीन करोड़ बारह लाख से ज्यादा संक्रमित मरीज सामने आ चुके हैं, जिनमें से मरने वालों की संख्या पांच लाख इकसठ हजार के पार है। दोस्तों अमेरिका के अलावा Bharat, Brazil, France, Russia, United Kingdom, Turkey, Italy, Spain इस महामारी से सर्वाधिक प्रभावित देश हैं। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं क्या है भारत के हालात। लेकिन उससे पहले दोस्तों मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है या नहीं। और साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा लें। तो दोस्तों जल्दी से जान लेते हैं क्या है भारत के हालात। दोस्तों भारत पूरी दुनिया में इस वक्त दूसरे नंबर पर है कुल संक्रमित मरीजों के मामले में। भारत में अब तक कुल मिलाकर एक करोड़ पैंतीस लाख से ज्यादा संक्रमित मरीज सामने आ चुके हैं, जिनमें से एक लाख सत्तर हजार से ज्यादा लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। भारत में सर्वाधिक प्रभावित राज्यों की बात की जाए तो उनमें महाराष्ट्र सबसे ऊपर है। महाराष्ट्र में इस वक्त तक चौंतीस लाख से ज्यादा संक्रमित मरीज सामने आ चुके हैं। वहीं दोस्तों इसके बाद में केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़, राजस्थान आदि राज्यों का नाम आता है।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बड़ा खुलासा, जीरो बैलेंस अकाउंट से एसबीआई ने वसूले 300 करोड़ रुपए सर्विस चार्ज के रूप में, आरबीआई के नियम भी तोड़े। जी हां दोस्तों, आईआईटी बॉम्बे की एक स्टडी में चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। एक रिपोर्ट में बताया गया है कि देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक यानी कि State Bank of India SBI समेत दूसरे बैंकों ने गरीब लोगों से जीरो बैलेंस अकाउंट या basic saving bank deposit accounts की कुछ सर्विसेज पर मनमाने चार्ज वसूल किए हैं। आईआईटी बॉम्बे की स्टडी में कहा गया है कि एसबीआई ने ऐसे गरीब खाताधारकों पर चार के बाद हर लेन देन पर सत्रह पॉइंट सत्तर रुपए का चार्ज वसूल किया है, जो कि बिल्कुल अनुचित है। रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया है कि साल 2015-20 के दौरान एसबीआई ने 12 crore basic saving bank deposit account holders पर सर्विस चार्ज लगाकर 300 करोड़ रुपए से अधिक जुटाए। एसबीआई के अलावा दूसरा नाम पंजाब नेशनल बैंक का है, जिसमें ऐसे खाताधारकों की संख्या 3.9 करोड़ है। पीएनबी ने इस अवधि के दौरान इन खाताधारकों से 9.9 करोड़ रुपए जुटाए थे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, फ्लिपकार्ट और अडानी ग्रुप के बीच बड़ा करार, ढाई हजार लोगों को मिलेगा रोजगार। जी हां दोस्तों, देश की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट ने अपनी लॉजिस्टिक और डेटा सेंटर क्षमताओं को मजबूत करने के लिए अडानी ग्रुप के साथ हाथ मिला लिया है। इससे करीब ढाई हजार लोगों को डायरेक्ट रोजगार मिल सकेगा। कंपनी ने एक बयान में कहा कि इस दो तरफा साझेदारी के तहत Flipkart Adani Ports Limited and Special Economic Zone Limited की पूर्ण सब्सिडरी सहायक कंपनी अडानी लॉजिस्टिक्स लिमिटेड के साथ मिलकर काम करेगी, ताकि सप्लाई चेन के बुनियादी ढांचे को मजबूत किया जा सके और ग्राहकों को तेजी से सेवाएं मुहैया कराई जा सकें। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, वेदर न्यूज, कई जगहों पर अगले पांच दिन हो सकती है बारिश, जान ले क्या है मौसम विभाग का अलर्ट। जी हां दोस्तों, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग यानी कि इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट ने 12 अप्रैल को देश के कई हिस्सों में अगले पांच दिनों तक बारिश का अलर्ट जारी किया है। आईएमडी के मुताबिक दक्षिण प्रायद्वीप में साइक्लोन उठने के चलते देश के दक्षिण पश्चिमी हिस्से में अगले पांच दिनों के दौरान आंधी और बिजली चमकने के साथ ही बूंदाबांदी से लेकर तेज बारिश तक हो सकती है। इस दौरान 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने की भी संभावना है। इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट ने कहा है कि 14 से 16 अप्रैल के दौरान तमिलनाडु के दक्षिणी हिस्से एवं तटीय इलाकों, केरल, माहे और कर्नाटक के तटीय व दक्षिणी सुदूर इलाकों में भारी बारिश की संभावना है। इसके अलावा दक्षिण पश्चिम मध्य प्रदेश और इसके आसपास के क्षेत्रों में भी साइक्लोन उठने की संभावना है। इसके चलते मध्य प्रदेश, विदर्भ, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल के गंगा क्षेत्रों और ओडिशा में अगले चार पांच दिनों के दौरान, जबकि झारखंड में अगले 24 घंटे के भीतर आंधी और बिजली चमकने के साथ ही छुटपुट बारिश का भी अनुमान है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, शेयर बाजार पर कोरोना अटैक, sensex 1700 अंक टूटा, निफ्टी भी 15,000 के नीचे फिसल कर बंद। जी हां दोस्तों, कोरोना के बढ़ते मामलों से बाजार आज सहम कर औंधे मुंह गिर गया। आज भारतीय शेयर बाजार की शुरुआत ही बड़ी गिरावट के साथ हुई थी, जो समय के साथ बढ़ती गई। अंत में sensex 1708 अंक टूटकर 48,000 के नीचे सैंतालीस हजार आठ सौ तिरासी पर बंद हुआ, जबकि निफ्टी में पाँच अंकों की गिरावट रही और ये 14,311 पर बंद हुआ। दोस्तों आज इंट्राडे में sensex 48,000 के नीचे बंद हुआ, जबकि निफ्टी भी 14,250 के निचले स्तर पर पहुंच गया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, Gold silver price today, फिर घटे सोने चांदी के दाम। जी हां दोस्तों, सोने और चांदी की कीमतों में एक बार फिर गिरावट हुई है। एचडीएफसी सिक्योरिटीज के अनुसार आज राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में सोने का भाव सत्तावन रुपए घटकर छियालीस हजार सत्तर रुपए प्रति दस ग्राम रह गया। वहीं दोस्तों चांदी की बात की जाए तो चांदी दो सौ सत्तर रुपए गिरकर छियासठ हजार तियालीस रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना सत्रह सौ अड़तीस अमेरिकी डॉलर प्रति औंस, जबकि चांदी पच्चीस पॉइंट जीरो आठ डॉलर प्रति औंस पर सपाट रही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, रूस के विदेश मंत्री ने सुनाया व्लादिमीर पुतिन का संदेश, पाकिस्तान में हलचल हुई तेज। जी हां दोस्तों, पिछले हफ्ते रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने अपनी दो दिवसीय यात्रा पर भारत दौरे के बाद पाकिस्तान के इस्लामाबाद पहुंचे। सर्गेई लावरोव की इस यात्रा के बाद पाकिस्तान में हलचल है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन का ऐसा संदेश विदेश मंत्री लावरोव ने पाकिस्तान में सुनाया कि इमरान खान सरकार हैरान रह गई। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, पिछले नौ सालों में यह पहला मौका है जब किसी रूसी विदेश मंत्री ने पाकिस्तान का दौरा किया है। इससे पहले साल 2012 में लावरोव ने इस्लामाबाद का दौरा किया था। एक्सप्रेस ट्रिब्यून की रिपोर्ट के मुताबिक रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी से कहा कि राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने संदेश भेजा है कि पाकिस्तान को कुछ भी चाहिए तो रूस वो चीज मुहैया कराने के लिए तैयार है। गैस पाइपलाइन, कॉरिडोर, सुरक्षा और अन्य किसी भी तरह की मदद के लिए रूस ने पाकिस्तान की तरफ हाथ बढ़ाया है। तो दोस्तों यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद में दोस्तों अब बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। उनतीस दिनों की फरवरी कितने सालों के अंतराल के बाद आती है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं इस सवाल का जवाब तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चले जाते हैं लक्की विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।